नमस्कार दोस्तों आप देख़े हैं स्पोर्ट सार आपके साथ मैं हूँ अप्पूर मिश्रा आज फुनाल पर अंडिया के लिए बहुत बड़ा देने हैं क्योंकि उनको आज पहली बार वन डे इंटरनेश्टल टीम को रिप्रेजन करने का मौखा मिला है और इससे पहले त इसके तरब से लगातार बहुता पतरशन करते ही आ रहे हैं और डाउंडर हैं ब्लेफ टाम और्टॉल और स्प्रमर हैं साथे साथ ताबटोर बल्लेबाजी करने के लिए जाने जाते हैं तो जो विजए हजारे में उन्होंने किया उसका फाइदा उन्हें वन डे इंटरने के सच होने की कहानी है कुनाल पांडिया को जब वन डे की डेब्यू कैप मिली तो आम तोर पर किसी को डेब्यू कैप मिलती है तो कोई सीनियर खिलाडी टीम का देता है अगर बल्लेबाज है तो कोई बड़ा बल्लेबाज उसको देता है कोई और डाउंडर तो उसको कोई बढ़ा देता है ऐसे में कुनाल पांडिया के लिए जो कैप दी गई वो दी गई हार्दिक पांडिया की तरफ से जो कि छोटे भाई हाला कि भाई छोटे तरूर है लेकिन प्रिकेट में तो उनसे सी नहीं है क्योंकि कि ओडियाई में पहले उनहीं का चैन हुआ है बहुत सारे ओडियाई तीम इंडिया की तरफ से खेल चुके हैं हार्दिक पांडिया इसलिए हार्दिक पांडिया ने को उनकी डेब्यू कैप सौफी बहुत खुश्च नजर आए तुरन तुरह ने अपनी कैप आस्मान की हो गया हूं और पहला मैच खेलने जारा हूं उसके बाद पिरन में देखा कि जब टीम हडल थोड़ा सा अलग हुआ सब एक दूसरे से गले मिल रहे थे पांडिया को भी और साथे तरफ प्रसिद कृष्णा को भी उस समय पांडिया जो है वो थोड़ा सा एमोशनल हो गया ह हार्दिक पांडिया के गले लगकर उनकी आँखों से आसु छलक उठे और हार्दिक पांडिया उनको पुरा सांतो ना देते हुए नजर आए कि कोई बात भाई दुखी मतों तेरा सपना सच हुआ है पस खोड़ देना एक तब तो यह एक तस्वीर है जो सोचल मीडिया पर झाल